जय महाकाल दोस्तों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। जैसे कि आपने देखा आज FMCG SECTOR में तेज़ी आई है और सारे स्टॉक्स बढ़े हैं, तो लेट्स डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो हमारा ये एक रेंज में था, हाई बना के ये रेंज में आया, रेंज में आके इसने अपना ये वाला हाई तोड़ा, ऊपर गया मतलब नीचे आया और फिर तोड़ा। तोड़ने के बाद इस जोन में दोबारा आया और इसी जोन में पिछले जुलाई से लेके और मतलब एक साल के आसपास, मतलब वही मान लो ग्यारह महीना के बाद इनने ब्रेकआउट करा आज। और अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो अपने लेवल पे थे आज अपने लेवल से, जैसे कि एच यू एल, एच यू एल बहुत अच्छा बढ़ा आज। हमें वो वीकली में लगा लेते हैं, ये थोड़ा आपको समझ में नहीं आएगा तो मैं थोड़ा एच यू एल का दूसरा चार्ट लगा लेता हूँ, nse का। तो हाँ, ये nse का हो गया सही। तो वीकली चार्ट में आप अगर nse को देखोगे ना, ओ सॉरी, वीकली चार्ट में आप हिंदुस्तान लीवर को देखोगे ना, तो ये इसी रेंज में है। ऊपर जाने की कोशिश करी थी पर ऊपर जा नहीं पाया, तो ये इसी रेंज में मतलब बाईस सौ के आसपास घूम रहा है ये दो हज़ार बीस से, मतलब चार साल से ये इसी रेंज में है स्टॉक। और एफएमजी का सबसे बढ़िया स्टॉक चार साल से नहीं बढ़ा, क्योंकि इसमें पहले एक बुल रन आ चुका था, ठीक है। बुल रन आ सक, मतलब एक बुल मार्केट टाइप की चल रही थी और इसमें बहुत अच्छा गेन आ रहा, आ चुका था पहले, तो ये थोड़ा टाइम बिता रहा है अपना इधर, ठीक है। और अब ये अपने इस लेवल को दोबारा निकालने की कोशिश कर रहा है। एक हफ्ते में इन्हें सात परसेंट मारा है, अभी तीन दो ही दिन मार्केट ने ट्रेड किया है और दो पर, सात परसेंट मारा है। अब हमें, अब मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि ये जो वॉल्यूम के साथ जो अच्छा मूव मूव आ रहा है, जैसे कि यहाँ वॉल्यूम आई थी जब से बढ़ा नहीं है एक बार भी, और जो अब वॉल्यूम आने की कोशिश हो रही है इस एफएमजी में, पूरे एफएमजी में हो रही है। जैसे कि मैं आपको Marico का चार्ट दिखाता हूँ। Marico का चार्ट में देखो आज दस परसेंट Marico का चार्ट बढ़ा हुआ है और बिल्कुल अपने टॉप पे दोबारा आने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। ये देखो बिल्कुल अपने टॉप पे है, अपना ये ब्रेकआउट करने वाला है। ब्रेकआउट करने के बाद देखते हैं इसका लेवल क्या होगा, ठीक है। और ऊपर तक के इसके लेवल बन चुके हैं। कंज्यूमर को देख लो, कंज्यूमर भी ऊपर जाने को ऐसे ऐसे नीचे आया, नीचे आने के बाद हायर हाई हायर हाई बना बना के ऊपर ले जाने ले जा रहा है।
कंज्यूमर में भी तेज़ी लग रही है देख के। डाबर का चार्ट देख लो, डाबर का ट्रेड लाइन बनी हुई है, यहाँ से निकल जाएगा तो अच्छे पॉइंट मिल जाएंगे बंदों को। डाबर में तेज़ी बनी हुई है, सब स्टॉक में तेज़ी बनी हुई है। इसमें देख लो, ये अपने इस लेवल से नहीं निकला अभी तक, ये इस लेवल से निकलेगा तो अच्छा पॉइंट बनाएगा करीब। यहाँ इसका एक ये जो लेवल है इसका यहाँ से निकलेगा पूरा अपना हाई तक जा सकता है। आईटीसी बढ़ गया था क्योंकि आईटी पहले नहीं बढ़ा था ना, जैसे कि ये इस, इस मतलब पूरे यहाँ तक ये इतने सालों तक जैसा आईटीसी रहा था, उसके बाद ये मूव आया था ना, वैसे ही मुझे हिंदुस्तान लीवर में लग रहा है। ये 2013 से लेके 2022 तक, मतलब कम से कम आप 9 साल मान लो, 9 साल, 8-9 साल ये इसी रेंज में रहा और अब ऊपर जा रहा है धीरे धीरे। तो FMCG SECTOR में बहुत बड़ा रिस्क रिवॉर्ड है इस वक्त। बजाज कंज्यूमर ये स्टॉक है, इसमें भी बहुत अच्छा रिस्क और रिवॉर्ड है। छोटा स्टॉप लॉस है, टारगेट हमारा बड़ा है, 400 का टारगेट होगा पहला, दूसरा टारगेट हमारा इसके हाई तक होगा अगर ये निकलता है तो इस जोन वाले, इस पूरे जोन से अच्छी तरह। तो, तो सारे स्टॉक अच्छे थे, जैसे कि ये हमारा कोलपाल देख लो और कोलगेट देख लो। कोलगेट हमारा, ओ सॉरी, इस रेंज से निकाल के ले गया अपना, और रेंज से निकाल के फिर सीधा लेके जा ही रहा है, अभी तक रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। तो ये हम देखें तो 90% बढ़ गया और 3000 भी चले जाएगा अपने लेवल तक। ये स्टॉक में भाई कोई रिकमेंडेशन टिप नहीं है, मैं सेक्टर के बारे में बता रहा हूँ कि ये सेक्टर आने वाले दिनों के लिए अच्छा है। और जितना भी जो मार्केट में जो इलेक्शन की अनसर्टन है ना, मार्केट इतना इलेक्शन की वजह से, उस चक्कर में ना जो जैसे कि टेक्नोलॉजी और सारे पावर वावर का जो पैसा हुआ है ना, वो धीरे धीरे एफएमजी में कंज्यूमर में शिफ्ट होता है। तो कंज्यूमर सबसे बड़ा एफएमजी उसका पार्ट है, तो एफएमजी में ज़्यादा लोग अपना पैसा डालते हैं जब मार्केट थोड़ी अनसर्टन होती है आने वाले टाइम के लिए। तो इस महीने तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा पैसा एफएमजी में शिफ्ट होगा। ये मेरी बस एक ओपिनियन है, एडवाइस नहीं है, रिकमेंडेशन नहीं है। तो इसको आप अपने स्टडी कर सकते हो, स्टडी के लिए मैंने बताया ये आपको। और thank you for watching, like like share subscribe जरूर करके जाना। और आपका इस वीडियो में क्या ओपिनियन है बताना, ठीक है। और मुझे कमेंट करना कि और नहीं मैं वीडियो क्या बना सकता हूँ, ठीक है। Thank you for watching. जय महाकाल।